आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ में इस फेस्टीवल के मौके पहर एक इंस्टेंट इसकिन ग्लोइंग फेस पैक शेयर करने जा रही हूँ जो इस फेस्टी करवा चौथ के लिए है अगर आप ब्यूटी पालर नहीं चापाए हैं अभी तक तो आपको निराश होने की जरुवत नहीं है मैकप से 10 मिट पहले इस फेस पैक को अपने फेस पर एपलाई कीजिए और फेशियल वाला निखार अपने फेस पर खूद फील कीजिए चले फ्राइंड स्टार्ट करते हैं फैक को बनाना इसे बनाने के लिए मैंने कौफी पार लिया है। आपको दिखेगा आपको यूज़ करते हैं वही आपको उसको करने के बाद मिलेगा तो इसे बनाने के लिए मैने यहाँ कॉफी लिया है एक चमच मैंने यहाँ कॉफी पाउडर लिया है ये आपकी स्किन को बहुत अच्छी से स्क्रबिंग भी करता है कॉफी पाउडर इसके बाद में हमें अलोविरा जैल लेना है वह आप घर का भी ले सकते हैं और नहीं है तो मार्केट का भी यूज़ कर सकते हैं यह मैंने थोड़ा सा ही लिया है क्योंकि इतना सफिशेंट है यह देखिए इसे अच्छी से मिक्स कर लीजिए और मिक्स करने के बाद में एक चीज और लेने हैं हमें यहाँ पर इसके बाद में हमें यहाँ पर एड़ करना है लेमन जूस कुछ ड्रॉप में लेमन जूस की एड़ करूंगी इसमें यह हमारी इसकीन को बहुत जड़ा ग्लोविंग बनाता है को बाद में हमारी ज़िए अच्छी से मिक्स कर लीजिए अगर आपकी इसकीन बहुत जड़ा रेडियंट नजराएगी आपको कुछ और लगाने की जरुद नहीं पड़ेगी यह देखिये फ्रेंड मैं अपने हैंड पर आपको इसे एपलाई करके बताती हूँ अगर आपने फेस पर कोई मेकप लगा रखा है तो पहले उसे अच्छे से क्लीन कर लीजिएगा उसके बाद में इसे एपलाई कीजिएगा इस तरीके से आपको अपने face पर अच्छे से इसकी massage करना है 2-3 मिनिट के लिए और जब आप अच्छे से massage कर लेंगे आपकी पूरी daddy skin निकल जाएगी इसके करने से पेरा एकदम clean हो जाएगा उसके बात में आपको इसे 15 मिनिट के लिए लगा कर छोड़ देना है ये coffee का जो पैक है वो आपकी skin को radiant बढ़ाएगा skin की चमक बढ़ाएगा shine बढ़ाएगा आपकी skin को fair glowing मनाएगा आप इसे week में दो बार कर सकते हैं और makeup करने से पहले आप इसको apply कर सकते हैं तो अगर आप इसको बीक में दो बार apply करते हैं तो आपको किसी भी makeup को लगाने की जरूत नहीं पड़ेगी बहुत अच्छी skin हो जाएगी आपकी ये देखे फ्रेंड मैंने hand wash कर लिया है कितना glowing radiance नजर आ रहा है आप इस जरूर ट्र उर नहीं